CUET that is common university entrance test. अब मैम CUET 2022 और CUET 2023 दोनों में क्या डिफरेंस है, दोनों में कौन-कौन सी चीज़ें अलग हैं, क्या CUET 2022 आसान था, क्या CUET 2023 आसान होने वाला है, ठीक है। तो बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारे डाउट्स आप लोगों के मन में है। सबसे पहले तो आज का ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए मेनली होने वाला है जो कि बी फार्मेसी में एडमिशन लेना चाहते हैं CUET के थ्रू। सारी सटीक और सही जानकारी आपको मिलती है हमारे इस चैनल पे CUET के थ्रू बी फार्मेसी में एडमिशन लेने के लिए। पिछले साल 2022 में स्टूडेंट्स ने बहुत सारी मिस्टेक्स की हैं, जैसे कि उन्होंने आ, मतलब आ, पहली बात तो कुछ गलतियां टीचर्स से भी हुई हैं, because CUET पहली बार आया, इंस्ट्रक्शंस बार-बार चेंज होते रहे, रूल्स रेगुलेशंस बार-बार चेंज होते रहे। दूसरी चीज़, टीचर्स खुद नहीं समझ पा रहे थे कि ये है क्या, और जब तक उन्होंने समझा तब तक स्टूडेंट्स जो हैं वो मिस्टेक कर चुके थे, because आधी अधूरी जानकारी लेने के बाद स्टूडेंट ने भी वही अधूरी अधूरी जानकारी के साथ फॉर्म वगैरह फिल कर दिए और बाद में उन्हें पछताना पड़ा। भाई देखिए क्या हुआ ना, CUET में जो डोमेन सब्जेक्ट्स हैं, जो जनरल टेस्ट है, जो लैंग्वेजेस हैं, पहले तो आप इन तीनों में डिफरेंस समझना आपको बहुत ज़रूरी है। और आ, पहले मैं आपको इन तीनों में डिफरेंस बता देती हूँ। देखिए लैंग्वेजेस और मोड ऑफ एग्जामिनेशन, इसमें स्टूडेंट बहुत कंफ्यूज होता है। जब वो लैंग्वेजेस का ऑप्शन आता है तो वो चूज कर लेता है, भाई मुझे तो पंजाबी में देना है पेपर, लेकिन वो पंजाबी में पेपर नहीं देना है, पंजाबी का ही पेपर देना है, समझ रहे हो। जैसे कि ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आपका हिंदी और इंग्लिश होता है, तो इस तरीके से जब आप फिल कर देते हो कि भाई वहां पे आपसे वो मोड ऑफ एग्जामिनेशन नहीं पूछ रहा है बेटा, वहां पे वो आपको वो सब्जेक्ट्स हैं, लैंग्वेजेस, क्योंकि यहाँ पे आप लोग खुद देख रहे हो कि बीए वाला बच्चा भी आएगा, कॉमर्स वाला भी आएगा, सब लोग आएंगे। और कुछ ऐसे भी बहुत सारे कोर्सेज होते हैं जिनमें कि लैंग्वेजेस मस्ट होती है, जैसे इंग्लिश का पेपर देना है आपको, हिंदी का पेपर देना है, किस लैंग्वेज के थ्रू आपने एडमिशन लेना है, तो उसमें मल्टीपल लैंग्वेजेस हैं। I think उसमें ट्वेंटी फोर के समथिंग लैंग्वेजेस हैं टोटल, हाँ ऐसा ही है, मुझे स्पेसिफिक याद नहीं है। तो इतनी सारी लैंग्वेजेस में से आपको वो सेलेक्ट करने के लिए नहीं बोल रहा है, लेकिन मोड ऑफ एग्जामिनेशन में I think चार लैंग्वेजेस दी हुई हैं, हिंदी, इंग्लिश, पंजाबी और उर्दू, ये चार लैंग्वेजेस दी हुई हैं जिनमें कि आप अपना मोड ऑफ एग्जामिनेशन कि भाई आप हिंदी में पेपर देना चाहते हैं तो आप हिंदी सेलेक्ट करें, वहां पे आपसे पूछेगा कि आप किस मोड में ये पेपर देना चाहते हैं, राइट। तो ये चीजें आपने ध्यान रखनी है, पहली चीज। दूसरी चीज, जनरल टेस्ट उन स्टूडेंट्स के लिए है जिनकी यूनिवर्सिटी जनरल टेस्ट मांग रही है, है ना, जिनके कोर्सेज में जनरल टेस्ट की रिक्वायरमेंट है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि बीए हो गया, बीकॉम हो गया, इसके अलावा बीएससी हो गया, और भी एग्रीकल्चर हो गया, इनमें क्या होता है ना, इनमें आती हैं जनरल टेस्ट वगैरह, इनमें पूछा जाता है, रीजनिंग हो गया, इसके अलावा इसमें आता है भाई रीजनिंग के अलावा इसमें आपका जीएस आता है, मैथमेटिक का पोर्शन आता है, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जनरल टेस्ट के अंदर। पिछहत्तर क्वेश्चन इसमें आएंगे, कोई भी सत्तर आपने करने हैं, इस तरीके का इसमें पिछहत्तर क्वेश्चन आएंगे इसमें, पैंसठ आपने करने हैं, इस तरीके का कुछ क्राइटेरिया है जनरल टेस्ट का। अब ये बी फार्मेसी वालों को देना है या नहीं देना है? जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं उनमें से कुछ यूनिवर्सिटी जैसे कि डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय, इसने डोमेन सब्जेक्ट्स के साथ जनरल टेस्ट भी मांगा है। अगर आप टारगेट कर रहे हो उन सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ को जो कि जनरल टेस्ट मांग ही रहा है तो आप जनरल टेस्ट दीजिएगा। अगर आप टारगेट कर रहे हो उन यूनिवर्सिटीज़ को जिसमें जनरल टेस्ट नहीं मांगा है, या फिर उन यूनिवर्सिटीज़ को जिन्होंने जनरल टेस्ट के बारे में कुछ पूछा ही नहीं है, सिर्फ डोमेन सब्जेक्ट देने हैं और लास्ट में आप वो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ भी डालना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। आप विदाउट जनरल टेस्ट भी सिर्फ डोमेन सब्जेक्ट्स पे फोकस करके भी आप अपना बी फार्मेसी का एंट्रेंस एग्जाम दे सकते हैं। मैं तो बोलूंगी कि आप जनरल टेस्ट को जितना हो सके उतना स्किप ही करना, सिर्फ तीन, तीन डोमेन सब्जेक्ट पे आपने ध्यान देना है, उन्हीं का स्कोर कार्ड लेके जाना है, उन्हीं के स्कोर कार्ड के थ्रू आपने एडमिशन लेना है, उन्हें परफेक्टली आपने प्रिपेयर करना है। ठीक है जी, चलिए ये हो गया। अब 2022 में क्या क्राइटेरिया था, 2023 में क्या क्राइटेरिया है, दोनों में क्या डिफरेंस है, कौन सा टिपिकल होने वाला है, कौन सा इजी था, है ना, इस तरीके का बच्चों का सोचना है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं जो टिपिकल होने वाला है वो ये होने वाला है 2023 में। 2022 में 7-8 लाख बच्चों ने पेपर दिया था, 2023 में 18 से 19 लाख बच्चे पेपर देंगे। तो आप लोग देख रहे हो कम से कम 10 लाख बच्चे एक्स्ट्रा पेपर देंगे, मतलब 10 लाख गुना आपका जो बोल सकते हैं एक तरीके से 10 लाख बच्चे और आपके साथ कॉम्पिटिशन में बैठेंगे। सो इसका मतलब है कि आपने मेहनत भी उसी लेवल की करनी पड़ेगी, समझ रहे हो। बहुत बड़ा आंकड़ा बैठता है 10 लाख बच्चों का, सब लोग एग्जाम देंगे। भाई पर्टिकुलर आपके कोर्स के लिए कितने स्टूडेंट एग्जाम देंगे वो मैं नहीं बता सकती हूँ एक specific criteria, but total overall की अगर मैं बात करूँ तो इतने सारे स्टूडेंट्स इस बार इंक्रीज हो जाएंगे CUET के एग्जाम के अंदर। ठीक है, एग्जाम का जो लेवल था वो फर्स्ट ईयर में ऑफ कोर्स जब आप फर्स्ट सेमेस्टर का पेपर देते हो तो आपको पता ही है कि भाई बहुत इजी होता है एग्जाम का जो पैटर्न होता है, लेकिन वहीं पे अगर जब आप सेकंड ईयर में आ जाते हो तो थोड़ा सा एग्जाम का लेवल जो है वो इंक्रीज हो जाता है, है ना। लेकिन ऐसा नहीं होगा, अभी 2-4 साल तो CUET का पेपर जो है वो नॉर्मल फॉर्मेट में ही होगा, अभी तो चीज़ें समझनी है एनटीए को भी और सब, सभी को, CUET के डिपार्टमेंट को भी, तो आप लोग घबराएं नहीं, पेपर का जो लेवल होगा वो आसान ही होगा। और वैसे भी आप लोग ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में हो और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड वाले तो अभी डीपली पढ़ रहे हैं, बस फ़र्क इतना होगा कि भाई वहाँ पे आपने थ्योरी लिखनी है, यहाँ पे आपको एमसीक्यू फॉर्म में पेपर देना है ना, तो डिफरेंस कुछ ज़्यादा होने नहीं वाला। लेकिन हाँ, डिफिकल्टी लेवल की अगर बात करूँ तो 1-2% इस बार इंक्रीज ही होगा, डिक्रीज नहीं होगा। ठीक है जी, चलिए उसके अलावा कोई मेजर चेंजेस है नहीं। मुझे तो बहुत बेस्ट अपॉर्चुनिटी लगती है आप लोगों के लिए CUET, बहुत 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 बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। सो आप लोगों को घबराना नहीं है, बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो इसका मतलब है आप अपनी लाइफ में कुछ बहुत अच्छा करना चाहते हो, इसीलिए आप लोग सर्च करते हुए यहाँ तक आए हो। So wish you all the best students for your bright future, wish you all the best for your twelfth examination और wish you all the best for CUET। So CUET में तो आपने घबराना नहीं है, अगर आप CUET का पेपर देते हो तो आपको अच्छी यूनिवर्सिटी मिल जाएगी 110%, बिकॉज यहाँ पे आप नंबर ऑफ यूनिवर्सिटीज को एक साथ टारगेट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज अभी अपडेट नहीं हुई है। इफ अगर आप सारी अपडेट्स लेना चाहते हैं CUET 2023 की, तो आप जाके विजिट करें CUET 2023 के नाम से जो प्लेलिस्ट है हमारा, वहां जाके आप विजिट करें, सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी, सारे सेशंस आपको मिल जाएंगे, ठीक है जी। और SB Pharmacy सारी सटीक और सही जानकारी आपको प्रोवाइड करवाता है CUET के रिगार्डिंग। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। बी फार्मेसी में CUET के थ्रू एडमिशन लेना चाहते हो, मैं आपका बेस्ट यूनिवर्सिटी बेस्ट कॉलेज में एडमिशन कराऊंगी। भरोसा रखना पड़ेगा Bsp Pharmacy पे। ये आप एप्लीकेशन देख पा रहे हो डिस्प्ले पे, BSP Pharmacy ऑफिशियल ऐप है। यहाँ पे आपको पेड कोर्सेज के अंदर CUET का कोर्स देखने को मिलेगा ओनली 99 रुपीज में। उस कोर्स के अंदर आपको 2000 प्लस एमसीक्यूज के साथ आपकी प्रैक्टिस करवाई जा रही है। वो इंडिया के सर्वश्रेष्ठ टीचर्स ने आप लोगों के लिए बनाए एमसीक्यूज। जाके विजिट करें। निन्यानवे रुपए बहुत कम प्राइस होता है, निन्यानवे रुपए, निन्यानवे निन्यानवे। अगर आप कॉफ़ी पीने जाओ तो कॉफ़ी के पैसे हैं निन्यानवे रुपए ओनली। फटाफट जाओ, विजिट करो BSP Pharmacy ऑफिशियल ऐप। ध्यान से सुनो, प्ले स्टोर पे जाके विजिट करना है BSP Pharmacy ऑफिशियल ऐप। उसी ऐप का आपको इंटरफेस कुछ इस टाइप का दिखेगा, ठीक है जी। चलिए फिर स्टूडेंट्स, अगर कोई भी इसके अलावा डाउट हो CUET 2023 से रिलेटेड तो मैं उसके रिगार्डिंग भी वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा। फॉर्म फिल करने से रिलेटेड मैंने वीडियो बना दी है बी फार्मेसी के लिए कैसे फॉर्म फिल करना है, तो जाके विजिट करें प्लेलिस्ट, सारी जानकारी आपको वहीं पे मिल जाएगी। और आपका बेस्ट डिसीजन है CUET के थ्रू एडमिशन लेना, मैं ये आपको अभी भी बता रही हूँ, ठीक है जी। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।